स्वागत है गाइस मेरे यूट्यूब चैनल में। तो आज मैं आप सबको गोरखपुर महानगर की ऐसी ऐसी वीडियो दिखाऊंगा कि आपको यकीन नहीं होगा कि अपना शहर जो है कितनी तेज़ी के साथ बदल चुका है। तो वीडियो में आखिर तक बने रहिएगा और हाँ, अगर मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि आपको Gorakhpur के डेवलपमेंट प्रोजेक्ट पर वीडियो देखने को मिलती रहे। और अभी हम गोरखपुर महानगर के आउटर रिंग रोड पर अभी दोस्तों हम गुजर रहे हैं और आप देख भी पा रहे हो कि अब Gorakhpur शहर में जो है कितनी बड़ी बड़ी गगनचुंबी इमारतें जो है खड़ी हो चुकी हैं। यानी कि Gorakhpur शहर के हर एरियाज़ में आपको बड़ी बड़ी गगनचुंबी इमारतें, बड़े बड़े शॉपिंग मॉल्स, बड़े बड़े फाइव स्टार होटल्स, चौड़ी चौड़ी चमचमाती हुई सड़कें, ये सारी चीज़ें आज Gorakhpur के विकास की गवाही दे रही हैं। और हाँ दोस्तों, हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि आज से पाँच साल पहले के Gorakhpur में और आज 2024 के Gorakhpur में आपको कितना अंतर दिखाई देता है। और हाँ दोस्तों, मैं आपको उस टाइम की याद दिला दूँ, अगर मैं सन 2016 की बात करूँ तो दोस्तों उस टाइम Gorakhpur शहर में एक भी फोर लेन सड़कें मौजूद नहीं थी। लेकिन आज आप दोस्तों शहर में जिस एरिया में जाते हो कि हर एरिया में आपको फोर लेन सड़कें ज़रूर नज़र आती होंगी। और अब तो दोस्तों अब पुराने Gorakhpur की भी अगर बात की जाए तो धर्मशाला चौक से लेकर के घंटाघर के पांडे हाता तक जो है वहाँ पर भी सड़क चौड़ीकरण का काम जो है बहुत जल्द स्टार्ट होने वाला है। और दोस्तों मैं इस पर भी मैं एक वीडियो लेकर आप सबके लिए लाने वाला हूँ। और जो वो सड़क बनने वाली है धर्मशाला चौक से लेकर घंटाघर तक जो वो सड़क नई सड़क बनने वाली है वो सड़क भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट सड़क में से एक होने वाली है, क्योंकि दोस्तों वो सड़क जो है Gorakhpur के पुराने एरियाज़ के सघन मार्केट एरिया से गुजरता है, जिससे जो है उस सड़क के निर्माण होने से जो है लगभग 300 से 400 दुकानें का जो है पूरी तरह से टूटने वाली है। और एक चीज़ और बता दूं कि अभी रिसेंटली अपने घंटाघर के पास भी कई सारी दुकानों को तोड़फोड़ किया गया है, क्योंकि वहां पर जो है शानदार मल्टी लेवल पार्किंग का भी निर्माण कार्य जो है वहां पर शुरू हो चुका है। यानी कि अब गवर्नमेंट जो है Gorakhpur शहर के पुराने शहर पे भी अब काफ़ी ज़्यादा पैसा खर्च करने जा रही है। और दोस्तों मैं बहुत जल्द आप सबके लिए कि पुराने Gorakhpur को लेकर काफ़ी लॉन्ग वीडियो मैं आप सबके लिए लाने वाला हूँ और मैं उसमें आप सबके लिए पूरी पूरी डिटेल के साथ में बताऊंगा कि पुराने Gorakhpur क्षेत्र में जो है कौन कौन सी परियोजनाएं चल रही हैं और कौन कौन सी प्रोजेक्ट जो है वो स्टार्ट होने वाले हैं। और अभी तो आप ये जो वीडियो में आप देख रहे हो ये तो Gorakhpur के नए शहर की तस्वीर है, जो कि आज पूरी तरह से अपना शहर बदल चुका है। और आपको बता दूं कि बहुत जल्द जो अपना गीडा क्षेत्र है, यानी कि जो अपने शहर का जो विस्तारीकरण है, अब प्रशासन ये चाह रहा है कि अपने Gorakhpur शहर का विस्तार पूरी तरह से सहजनवा तक हो जाए, यानी कि Gorakhpur शहर से शुरू होकर के पूरा गीडा क्षेत्र को लेते हुए सहजनवा तक का जो एरिया है, ये सारा एरिया Gorakhpur शहर का ही हिस्सा बनने जा रहा है। और इसी क्रम में आप सबको जानकारी होगी ही, मैंने इसके पहले वीडियो भी आपको लोग के लिए बनाया था, जिसमें यह था कि गीडा सेक्टर में जो है 120 एकड़ एरिया में रेजिडेंशियल प्रोजेक्ट भी लॉन्च होने वाला है, जो कि 19 फरवरी को ही लॉन्च होगा। और इसके अलावा वहीं पर लुलु इंटरनेशनल मॉल भी जो लगभग 15 एकड़ एरिया में वहां पर भी मॉल बनाने जा रही है। इसके अलावा उसी प्रोजेक्ट में जो है 10 एकड़ एरिया में जो है एक शानदार होटल का भी निर्माण कार्य वहीं पर स्टार्ट होने जा रहा है। यानी कि अब आने वाले कुछ सालों में ही जो अपना Gorakhpur शहर है, अब Gorakhpur से लेकर गीडा होते हुए सहजनवा तक का पूरा एरिया Gorakhpur नगर निगम का हिस्सा होने वाली है, जो कि Gorakhpur वासियों के लिए काफ़ी ज़्यादा गर्व की बात होगी कि अब अपना शहर भी दूर दूर तक जो है शहर का विस्तार होने जा रहा है। और वहीं दूसरी क्रम की बात किए तो Gorakhpur में नया Gorakhpur को भी लेकर काफ़ी तेज़ी के साथ काम किया जा रहा है। अभी प्रेजेंट टाइम में ज़मीन अधिग्रहण का काम चल रहा है, जो कि Gorakhpur रिंग रोड के किनारे किनारे नया Gorakhpur को बसाया जा रहा है। लगभग 6000 एकड़ एरिया में Gorakhpur के नए शहर को बसाया जा रहा है। अभी प्रेजेंट टाइम में जमीन अधिग्रहण का काम चल रहा है और जैसे ही जमीन अधिग्रहण का काम कंप्लीट हो जाएगा, Gorakhpur को एक और ट्विन सिटी के रूप में एक नया शहर मिलने वाला है। यानी कि Gorakhpur में जो अर्बन डेवलपमेंट है वो जितनी तेज़ी के साथ हो रहा है, इससे हम ये सिंपली तौर पर कह सकते हैं कि आने वाले कुछ सालों में ही अपने Gorakhpur की तस्वीर जो है और भी ज़्यादा बदलने वाली है। और आपको बता दूं दोस्तों कि 19 फरवरी को लखनऊ में जो है ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी भी होने वाली है। वहां पर Gorakhpur की तरफ से लगभग चौदह हजार करोड़ रुपए की परियोजनाएं जो हैं इनको ज़मीन पर उतारा जाएगा। इन परियोजनाओं में लगभग साढ़े आठ सौ करोड़ रुपए की जो परियोजनाएं हैं, ये परियोजनाएं रियल एस्टेट सेक्टर की भी इंक्लूड है, जिसमें यानी कि दोस्तों ये जो चौदह हज़ार करोड़ रुपए की जो परियोजनाएं हैं, या तो ये ऑलमोस्ट बनकर तैयार हो चुकी हैं, या फिर अंडर कंस्ट्रक्शन में है, या फिर इनका शिलान्यास हो चुका है। महज एक साल में ही चौदह हजार करोड़ रुपए की परियोजनाएं जो हैं Gorakhpur में आकार ले चुकी हैं। और इतना ही नहीं, यूपी गवर्नमेंट ने जो टारगेट दिया है Gorakhpur को, उस टारगेट के हिसाब से ये कहा गया है कि पच्चीस हज़ार करोड़ रुपए की जो परियोजनाएं हैं अगले एक महीने के अंदर अंदर धरातल पर उतर जानी चाहिए। फिलहाल चौदह हज़ार करोड़ रुपए की परियोजनाएं जो हैं धरातल पर उतर चुकी हैं। अब बाकी परियोजनाओं को लेकर गीडा और जीडीए जो है अपनी तरफ से पूरी तरह से प्रयास यही कर रहे हैं कि जिन जिन कंपनियों ने Gorakhpur में निवेश की बात की थी, उन सभी कंपनियों से जो है शिलान्यास करा करके काम को आगे बढ़ाया जाए। तो दोस्तों अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। और दोस्तों हमें इंतज़ार है 19 फरवरी को। अब देखते हैं 19 फरवरी को लखनऊ के ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी में Gorakhpur जो है अपनी तरफ से कौन-कौन से प्रोजेक्ट की प्रस्तुति करता है। तो दोस्तों मिलते हैं फिर किसी नए वीडियो में, फिर किसी नए अपडेट के साथ।